सन प्लान्ट एग्रो लिमिटेट ने इस दिशा में पहले ही जत्त्रोफा पौधों द्वारा बायो डिजल के उत्पादन में अपना कदम बढ़ा लिया है कमपणी ने लगभग 1201 भूमी का अधिग्रहण किया है जिसमें 72 एकर भूमी कमपणी की निजी है जिसमें 12 लाग से भी अधिक चत्रोफा पौधे लगाए गए हैं चत्रोफा पौधों में बायो डिजल पैदा करने के अलावा और शदी तत्व भी मौजूद है जिससे त्वचा के बिभिन रोगों लकवा यहां तक की कैंसर में भी लाब मिलता है इसका अपयोग साबुन बनाने, डाई तथा वारनिश बनाने में भी किया जा सकता है बायो डिजल भविश्य की एक स्थिती शील धार्णा है जिसके लिए कमपनी प्रिहत संसाधन के माध्यम से एक शोदागार तथा बायो डिजल प्लांट बिठाने की दिशा में अग्रसर है